नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, JRF 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम Ugc Net paper 1 की जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन सीरीज़ है वो लेकर आए हैं और इसमें हमने मेनली बहुत ही जो हर एक यूनिट से लगभग एक एक प्रश्न रखने की कोशिश की है हर रोज़, और इसमें लगभग 10 प्रश्न हम लेके आते हैं जिसमें आपके रिसर्च से लेकर लेकर के दूसरी जो चीज़ें हैं, चाहे आपका आईसीटी हो या फिर आपका कम्युनिकेशन हो, हर एक यूनिट से हमने कुछ ना कुछ प्रश्न ज़रूर आपके बीच में लाते रहते हैं। तो इसके अलावा भी दोस्तों बहुत सारी चीज़ें हैं जो हो सकता है कि यहाँ पर हमारे से छूट जाएं। आपसे मेरी ये गुजारिश रहेगी क्योंकि बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे होते हैं, खासकर Ugc Net Hindi की तैयारियाँ हम यहाँ पर करवाते हैं और हिंदी के विद्यार्थी अक्सर ऐसा करते हैं कि जो उनका पहला पेपर होता है वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर होता है और इस चक्कर में वो पहला पेपर जो है बिल्कुल छोड़ ही देते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है क्योंकि फर्स्ट पेपर आपका जो क्या है वो बहुत ही ज़्यादा मायने रखता है यूजीसी नेट और जेआरएफ की परीक्षा में। अगर आप पहले पेपर में मान लीजिए लगभग 30 से 35 क्वेश्चन के आसपास ठीक करते हैं तो कहीं ना कहीं आपके चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो मिनिमम जो टारगेट हमारा होना चाहिए वो 25 से लेकर के 35 तक के बीच का लेके हमें चलना ही पड़ेगा कि इतना टारगेट हमारा अचीव होना ही चाहिए। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए दोस्तों हमने ये श्रृंखला शुरू कर दी है कि आपके जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं या जो जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उनको हम आपके साथ साझा करेंगे। तो चलिए बिना देर किए आज के लेक्चर की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले हम प्रश्न संख्या 21 देख लेते हैं क्योंकि 20 प्रश्न हमने इससे पहले कर लिए थे और उन प्रश्नों को अगर आपने देखना है तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। हमने Ugc Net paper 1 के नाम से एक प्लेलिस्ट बनाई है जहां पर हमने 2 लेक्चर अभी तक कर लिए हैं और 20 प्रश्नों में लगभग हमने बहुत सारे और भी प्रश्न उसमें समाहित हो चुके हैं उन प्रश्नों को करने से। तो यहाँ पर प्रश्न संख्या 21वां है, देखिए, शिक्षण की प्रकृति और विशेषताओं में शामिल कौन सी चीज़ नहीं है। तो इस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है यूजीसी नेट की परीक्षा में। हालांकि वहां पर कूट में आपको प्रश्न दिए होंगे कि कौन सी चीज़ें इसमें शामिल हैं और कौन सी नहीं है। यहाँ पर मेनली मैंने सीधे रख दिया है कि इसमें कौन सी शामिल हैं। तो देखिए, शिक्षण का जो वातावरण होता है वो गतिशील होता है, तो ये बात बिल्कुल सही है। और शिक्षण मूलतः एक बौद्धिक गतिविधि है, तो ये भी सही है। बौद्धिक का मतलब आपका जो मानसिक गतिविधि है, है ना, वो क्या है, आपका शिक्षण है। नेक्स्ट है, शिक्षण विज्ञान के साथ साथ कला भी है, तो ये भी सही बात है कि आपका जो शिक्षण है वो विज्ञान तो है ही है क्योंकि उसमें जो तथ्यपरक चीज़ों को बताया जाता है और उसके साथ ही साथ तथ्यात्मकता के साथ वर्णनात्मकता जो सारी चीज़ें हैं, मतलब उसको एक कला के तौर पर भी हम शिक्षण को देखते हैं क्योंकि हर एक जो व्यक्ति है वो शिक्षण नहीं कर सकता है। नेक्स्ट है देखिए, शिक्षण पाठ्यचर्या एवं पाठ्यक्रम के अनुसार होता है, तो ये बात भी बिल्कुल सत्य साबित है। तो शिक्षण एक समव्यवसाय या वृत्ति या प्रोफेशनल प्रोफेशन है, तो ये भी एक महत्वपूर्ण बात मानी जाती है शिक्षण के संदर्भ में कि शिक्षण एक व्यवसाय या प्रोफेशन माना जाता है क्योंकि बहुत ही गहन चिंतन या अत्यधिक जो जिसको हम कहते हैं कि आपके पास एक्सपीरियंस के आधार पर ही अध्यापक बनता है, हर कोई अध्यापक या शिक्षक नहीं हो सकता। तो इसलिए आपका शिक्षण क्या है, एक व्यवसाय या प्रोफेशन माना जाता है। तो जितने भी ये चार पांच प्रकृतियां और इसकी विशेषताएं हैं, लगभग लगभग सभी इसमें होंगी। तो पूरी की पूरी ये विशेषताएं हैं। तो I hope आप सब लोगों को समझ आ गया होगा कि शिक्षण की जो प्रकृति और विशेषताएं कौन-कौन सी हैं, तो ये सारे उसमें समाहित हो जाएंगे। चलिए इसके पश्चात हम अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न संख्या बाईस है, देखिए यहाँ पर लिखा गया है कि निम्नलिखित प्राथमिक प्रदूषकों में से कौन से मामले में मानव निर्मित वैश्विक उत्सर्जन में योगदान मिलियन टन प्रतिवर्ष प्राकृतिक स्रोतों की तुलना में अधिक है। तो एक चीज़ आपने याद रखना है कि जो आपका पर्यावरण है वहाँ से आपको प्रदूषण से रिलेटेड एक आधा प्रश्न जरूर ही पूछा जाता है। और इसके साथ ही साथ जो आपके करंट में चीज़ें चली हुई हैं, जैसे आपका भी हो सकता है कोविड नाइन्टीन के ऊपर कोई एक आधा प्रश्न पूछ लिया जाए, तो इस तरीके की चीज़ें जो प्राकृतिक आपदा हैं, है ना, या मानव निर्मित आपदाएँ हैं, वहाँ से भी आपको प्रश्न बनने की संभावना ज़्यादातर रहती है। तो उन चीज़ों को भी आप एक बार ज़रूर टच करके जाइएगा। और अगर आपको इन प्रश्नों की पीडीएफ चाहिए होगी तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में हम आपको उसका लिंक दे देंगे। तो यहाँ पर प्रश्न ये है कि आपका जो प्राथमिक प्रदूषकों में से कौन से मामले में जो मानव निर्मित वैश्विक उत्सर्जन में ये योगदान जो मिलियन टन प्रतिवर्ष बताया गया है कि प्राकृतिक स्रोतों की तुलना में अधिक है, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका सल्फर डाइऑक्साइड, विकल्प नंबर तीन इसका सही उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या तेईसवां है, देखिए शिक्षण की जो सामान्य सिद्धांतों की श्रेणी में शामिल नहीं है। तो देखिए शिक्षण जो विधियां हैं उसमें दो प्रकार के सिद्धांतों का वर्णन मिलता है या दो प्रकार के सिद्धांतों पर वो आधारित होती हैं। पहला होता है आपका सामान्य और दूसरा है आपका मनोवैज्ञानिक सिद्धांत। तो देखिए जो सामान्य सिद्धांत हैं उसके अंतर्गत आपके लगभग ग्यारह बारह जो उसकी श्रेणियां आती हैं, जिसमें आपका प्रेरणा का सिद्धांत और गतिविधि का सिद्धांत से लेकर के आपके रुचि का सिद्धांत, लोकतंत्रात्मक जो व्यवहार है, ये सारी चीज़ें उसमें आती हैं। और विस्तार से अगर आपने इन चीज़ों को जानना है दोस्तों तो आप के पास कोई भी पुस्तक है तो वहाँ पर आप इन चीज़ों को समझ सकते हैं कि जो शिक्षण के सामान्य सिद्धांत हैं वो कौन-कौन से हैं। तो यहाँ पर पूछा ये गया है कि देखिए सामान्य सिद्धांत की श्रेणी में पूछा गया है, मेन दो हैं, एक आपका मनोवैज्ञानिक है, दूसरा आपका सामान्य है। तो देखिए यहाँ पर सामान्य सिद्धांतों में शामिल जो चीज़ें हैं वो हमने देख ली हैं। सबसे पहले है गतिविधि का सिद्धांत, तो ये बिल्कुल सही है, ये किसमें आता है आपका सामान्य सिद्धांत की श्रेणी में आता है। दूसरा है प्रबलन का सिद्धांत, जिसको रीएनफोर्समेंट कहते हैं, है ना। तो ये वाला जो सिद्धांत है देखिए ये आता है आपका मनोवैज्ञानिक श्रेणी के अंतर्गत, तो इसलिए यहाँ पर जो उत्तर होगा इसका वो होगा विकल्प नंबर दो, प्रबलन का सिद्धांत, जबकि गतिविधि का सिद्धांत सामान्य श्रेणी में आता है। सृजन और पुनर्सृजन का सिद्धांत ये भी किसमें आता है, सामान्य सिद्धांत में ही है। और लोकतंत्रात्मक व्यवहार का सिद्धांत ये मैंने आपको पहले भी बता दिया कि ये भी सामान्य सिद्धांत के अंतर्गत ही आता है। तो इसके अलावा और भी बहुत ज़्यादा सिद्धांत हो सकते हैं सामान्य श्रेणी के अंतर्गत भी और आपके जो मनोवैज्ञानिक सिद्धांत हैं उनके अंतर्गत भी। तो उन चीज़ों को समझने के लिए आप एक बार जो भी आपके पास पुस्तक है फर्स्ट पेपर के रिगार्डिंग तो आप उसको लीजिए, नहीं तो मैंने आपको पहले भी बता दिया है कि बहुत सारे लोग जिस बुक को प्रेफर करते हैं, के बी एस मदान की बुक है, अच्छी बुक है, उसको आप ले सकते हैं। वहाँ पर आपकी सारी जो चीज़ें हैं वो क्लियर हो जाएंगी और साथ ही साथ जो आपका भारतीय तर्कशास्त्र है उससे रिलेटेड प्रश्न भी उस पुस्तक में आपको मिल जाएंगे। हो सके तो उसकी जो लेटेस्ट जो एडिशन है उसको ही आप लें तो ज़्यादा बेनिफिशियल आपको होगा। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। प्रश्न संख्या चौबीस है, वर्धा शिक्षा योजना को किसकी अध्यक्षता में स्थापित किया गया था? तो एक बात तो यह है दोस्तों कि वर्धा शिक्षा योजना जो है ये इसकी स्थापना कब हुई थी या कब इसको स्थापित किया गया था, तो ये 1937 में इसको स्थापित किया गया था। ये चीज़ भी हो सकता है पूछी जाए। और यहाँ पर प्रश्न ये पूछा गया है कि इसकी किसकी अध्यक्षता में इसको स्थापित किया गया था। यहाँ पर आपको हो सकता है ये प्रश्न बहुत ही ईजी या साधारण लग रहे हों, क्योंकि Ugc Net के पेपर में आपने देखा होगा कि इसी तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं और मैक्सिमम लोग क्या करते हैं कि उनके लगभग बीस और पच्चीस के बीच में ही सब लोगों के नंबर आते हैं। और इसका सबसे बड़ा रीज़न यही है कि हम इसको बहुत ही हल्के में लेते हैं और ऐसे ही प्रश्नों को हम वहाँ पर गलत करके आते हैं। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा डॉक्टर जाकिर हुसैन, विकल्प नंबर चार इसका सही उत्तर होगा। तो इनकी अध्यक्षता में ही इसको, इस योजना को स्थापित किया गया था। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न संख्या पच्चीस यहाँ पर है, एन आई आर एफ का पूर्ण रूप क्या है? तो देखिए ये वाला प्रश्न भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आपका जो हायर एजुकेशन है वहाँ से इसको लिया गया है। एन I R F मतलब आपका राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग जो फ्रेमवर्क है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इसमें भी कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क अगर इंस्टीट्यूट है तो वो अपने आप में गलत है। तो यहाँ पर है नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क, तो इंस्टीट्यूशनल, तो इंस्टीट्यूट और इंस्टीट्यूशनल में इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, यही इसकी फुल फॉर्म है या इसको हम पूर्ण रूप कह सकते हैं। तो राष्ट्रीय जो संस्थागत रैंकिंग फ्रेमवर्क है देखिए इसको जो मानव साधन विकास मंत्रालय है जिसको हम एच आर डी भी कहते हैं, इसके द्वारा कब इसका आरंभ किया गया था? उनतीस सितंबर दो हज़ार पंद्रह को इसका आरंभ किया गया था, ठीक है। और इसके कार्य क्या-क्या हैं ये भी आपको मालूम होने चाहिए। यहाँ पर मेनली हमने एन आर I F का जो पूर्ण रूप ही पूछा था आपसे और इसका प्रारंभ कब हुआ था ये भी मैंने आपको बता दिया है। इसके कार्य बहुत ज़्यादा हो सकते हैं या कौन-कौन से हैं उनको जानने के लिए भी आप एक बार जो भी आपके पास पुस्तक है उनको रखिए, या फिर हम आगे वाली अपनी जो इस सीरीज़ में ज़रूर इस तरीके का कोई प्रश्न आपके बीच में लेके आएंगे। तो चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न संख्या छब्बीस। यहाँ पर देखिए क्या पूछा गया है, यदि श्रृंखला चार पाँच आठ तेरह चौदह सत्रह बाईस को इसी ढंग से चालू रखा जाए तो इस श्रृंखला में कौन सा आंकड़ा नहीं आता। तो देखिए अगर ये वाली श्रृंखला हम चलाते रहेंगे तो चार के बाद यहाँ पर पाँच है, एक का गैप है मान लीजिए, ठीक है, पाँच के बाद तीन का गैप है, पाँच तीन आठ, आठ के बाद तेरह, तो दोबारा कितने का है, ये आपका पाँच का है। तो यहाँ पर देखिए गैप कितने का आ रहा है, एक के बाद तीन का गैप आ रहा है, तीन के बाद पाँच का आ रहा है, पाँच के बाद फिर एक का आएगा, फिर तीन का आएगा, फिर पाँच का गैप आएगा। तो इस तरीके से ये बढ़ता रहेगा आगे। देखिए चार प्लस एक हो गया पाँच, पाँच में आगे तीन जोड़ दिया हो गया आठ, और आठ में हम पाँच जोड़ रहे हैं तो तेरह, तो तेरह के बाद दोबारा इन्होंने क्या कर दिया, एक जोड़ दिया, तो एक तीन पाँच एक तीन पाँच ही चलता रहेगा। इस तरीके से हम देखते हैं आगे तेरह प्लस एक हो गया चौदह, ठीक है, और चौदह में हमने तीन जोड़ दिया तो सत्रह हो जाएगा, सत्रह में हम पाँच जोड़ देंगे तो ये बाईस हो जाएगा, और बाईस के बाद देखिए यहाँ पर दोबारा एक आ जाएगा तो तेईस होगा यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ पर तेईस आ जाएगा, और तेईस के बाद हमने कितना जोड़ना है, फिर तेईस के बाद हमने तीन जोड़ देना है छब्बीस, और छब्बीस के बाद दोबारा कितना होगा उसमें पाँच जोड़ देंगे तो इकतीस, ठीक है, तो इसलिए इकतीस के बाद हम एक दोबारा जोड़ देंगे तो आ, कौन सा आंकड़ा इसमें नहीं आता है, तो वो है आपका तैंतीस, बत्तीस इसमें आएगा। देखिए इकतीस के बाद बत्तीस आएगा। तो इस तरीके से आपने इस प्रश्न को सही करना है, बाकी इसमें आपका क्या है, आ, गलत होगा, ठीक है, तो ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न है, देखिए प्रश्न संख्या आपका जो है प्रश्न संख्या सत्ताईस। तो इसमें देखिए क्या बोला गया है, भावबोधक संप्रेषण किसके द्वारा प्रेषित होता है। तो देखिए संप्रेषण से भी आपको चार पांच प्रश्न पूछे जाते हैं, हर एक यूनिट से बहुत ज़्यादा प्रश्न नहीं पूछे जाते हैं, मेनली चार पाँच चार पाँच का ही रेशो इसमें रखा जाता है। तो यहाँ पर पूछा गया है कि भावबोधक जो संप्रेषण होता है आपका वो किसके द्वारा प्रेरित होता है। तो इसमें आता है आपका कूट लेखक और कूट अनुवादक, जो डिकोडर और एनकोडर है उनके बीच अनुबंध, ठीक है, तो उसके द्वारा ही आपका जो संप्रेषण क्या माना जाता है, भावबोधक माना जाता है, और, और जो चीज़ें हैं ये इसमें नहीं आएंगी। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या 28, एक्सप्लोरर, सफारी और माइक्रोसॉफ्ट एज किस वर्ग के सॉफ्टवेयर के अंतर्गत आते हैं। तो ये प्रश्न भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ये छोटी छोटी चीज़ें आप देखते हैं कि आईसीटी से पूछी जाती हैं कई बार, एमबी जो आपका बिट, बाइट, निबल इत्यादि है ना, तो ये कितने उससे बने होते हैं, इससे भी इसके रिगार्डिंग भी प्रश्न पूछा जाता है, और इनका जो स्टोरेज की क्षमता है उसके आधार पर भी इनको क्रमानुसार लगाने को कहा जाता है। तो इस तरीके के प्रश्न बनते हैं। यहाँ पर यह पूछा गया है कि आपका जो एक्सप्लोरर है, सफारी है, माइक्रोसॉफ्ट एज है, ये किस वर्ग के सॉफ्टवेयर आते हैं। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा ये है आपके सब के सब ब्राउज़र, जैसे आपका क्रोम ब्राउज़र है, ओपेरा है, है ना, तो जैसे इसके अलावा एक और है आपका जैसे फायरफॉक्स है ना, तो ये सब के सब क्या है आपके ब्राउज़र हैं, ठीक है, बाकी और चीज़ें इसमें नहीं होंगी। क्लियर है। अगला प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या उनतीस, इसमें है कि भारतीय दर्शन की कौन सी प्रणाली वेद विरोधी नहीं है। तो देखिए भारतीय दर्शन तर्कशास्त्र जिसको मैं कह रहा था पहले ही, ये अपने आप में इम्पॉर्टेंट है। एंड इसमें भारतीय दर्शन की कौन सी प्रणाली जो है वेद विरोधी नहीं है पूछा गया है। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है आपने कि आपकी जो वेद विरोधी इसमें कौन सी नहीं है, तो वो है आपका पूर्व मीमांसा और उत्तर मीमांसा। तो बाकी बौद्ध धर्म, जैन धर्म और चार्वाक की अगर हम बात करें तो ये सब के सब क्या हैं, वेद विरोधी माने जाते हैं। ठीक है, पूर्व मीमांसा और उत्तर मीमांसा में इसमें इसका जिक्र नहीं है। हाँ, ठीक है, तो ये वेद विरोधी नहीं माने जाते हैं। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। आज का आखिरी प्रश्न है हमारा ये। इसमें बोला गया है कि जब शिक्षाविदों को व्याख्यान देने अथवा कुछ विशिष्ट शिक्षा संबंधी प्रकरणों पर अपनी प्रस्तुति देने के लिए बुलाया जाता है तो यह क्या कहलाता है। तो देखिए, जब हम अपनी प्रस्तुति देने के लिए बुलाया जाता है हमें, तो उसको मेनली आपका क्या कहा जाता है, सेमिनार कहा जाता है। ठीक है, आप सेमिनार में देखते हैं कि आपको व्याख्यान देने के लिए कहा जाता है या अपनी कोई जो चीज़ है वो उसको रिप्रेजेंट करने के लिए कहा जाता है। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर होगा आपका विकल्प नंबर चार होगा, सेमिनार। कार्यशाला में आप चीज़ों को सीखते हैं। ठीक है, तो सेमिनार इसका सही उत्तर होगा। प्रशिक्षण में आपको प्रशिक्षण दिया जाता है। ठीक है, तो विकल्प नंबर चार इसका सही उत्तर होगा। तो ये थे दोस्तों आज के दस प्रश्न। इन दस प्रश्नों में अगर कुछ एक गलतियां हो गई हों तो आप हमें कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।